ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारी धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देरिक राशी फल यह राशी फले 16 नवंबर 2020 मंगलवार का दिन है कार्तिक महा के शुकलपक्ष की द्वादशी तिथी रहेगी इस दिन प्रदोश का वरत रहेगा भोम प्रदोश का इस दिन वरत रहेगा जो माताएं बहने भक्त जन प्रदोश का वरत करते हैं उनको इसी दिन प्रदोश का वरत करना चाहिए तथा सूरी का इस दिन राशी परिवर्तन होने से सूरी सक्रान्ती मासिक सक्रान्ती का महा परव भी इसी दिन रहेगा दिशासुल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नकुसान दाईसा भी थोगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो गुड़ खाकर के यात्र औरम्प कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर तीन बजे से शुरू हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब या मंगलिक कारिकरम संपर्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का नर्णय आप अपने क्षेत्र के पंचांग अथ्वा दर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की तुला और व्रश्चिक दो राशियों में विराजित रहेंगे यह न तथा केतू वरश्चिक रासी में विराजित रहेंगे इस देनिक रह गोचर के अनुसार वरशब मिथोन सिंग धनो और कुम्ब ये पांच राशियां सबसे अदिक भागी शारी रहने वाली है देन इनके लिए लाप पर सिद्ध होगा धनलाप के सांसा कारिक्षितर में उन् भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक द्रिष्टी से दिन उपल भलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान केंद्रित रखे विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिनाम हासिल होगे और उपाई के रूप में भगवान शंकर जी विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकों रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहु भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकारत्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टि या किसी अन् प्रवत्मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रु या वहचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदिया भोजन के बाद तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जाव आत्मेश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा अपने मन मताबिक कारि करने से आपको रहात मिलेगी किसी किसी समय भावगता और आलस्सी की वज़े से बंते-बंते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाह अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे दूसरों की समस्यावव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी आपके लिए बहतर सम्मान जन के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुप्फल दाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं वर्श्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के साथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लाबदायक परिश्चितियों का निर्मान करेगा घर की सुक्सुईधाओं संबंदी कारियों में आपका समय वितीत होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ति के लोग आपको नुकसान पह बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भाग्यिशाली अंक पांच होगा भाग्यिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं अध्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुश्णुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना चाहिए किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन व्यक्ति को करेंगे तो आपका डेंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक ख्रेत्र में आपको फाइदा होगा आ कुछ समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबि आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की आज आपको महत्तु पूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तु पूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के सांध साथ नए घर की सुब चना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोन्ती के सांध साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिकता देना चाहिए आपको अबशी ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का सांथ आपके लिए बहु अब बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिणाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तिटियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा शुब और मैंग अधिक राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथभाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद